Sainik school e counselling के फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आने के बाद जो भी बच्चे प्रोविजनली सेलेक्ट हुए हैं एडमिशन के लिए, उनके मेडिकल का काम अभी चल रहा है, मेडिकल का प्रोसेस चल रहा है अभी। तो इससे रिलेटेड कुछ गार्जियन का फ़ोन आया हमारे पास, तो उनसे जो चीज़ पता चली है उससे ये क्लियर हो रहा है कि सारे स्कूल में, वो नए sainik School हो या पुराने sainik School हो, इवन पुराने sainik School में भी, कि जो एडमि जो मेडिकल का प्रोसेस है वो यूनिफॉर्म नहीं है। मतलब सब जगह एक ही प्रोसेस है, मेडिकल या एडमिशन का जो भी काम है वो सब जगह एक ही ढंग से नहीं हो रहा है। उसमें कुछ बात ऐसी हो रही है जिससे आपको लगेगा, और लगेगा नहीं होगा भी, कि जो पेरेंट्स और बच्चे की थोड़ी परेशानी है ना, वो थोड़ी आपको महसूस हुआ कि ये परेशानी थोड़ी बढ़ जाएगी, इसकी कोई ज़रूरत थी नहीं। लेकिन खैर जो भी हो रहा है सो हो रहा है, वहाँ पर तो हम लोग कुछ कह नहीं सकते हैं, जो उनका प्रोसेस है वो फॉलो करना ही है। तो जो इन्फॉर्मेशन अभी आप लोग को हम देंगे कि किस तरह से मेडिकल हो रहा है, ये जानने के बाद आपकी परेशानी थोड़ी कम तो नहीं होगी, क्योंकि जो होना है वो तो होना है। लेकिन यदि जान जाएंगे तो आप पहले से ही जो आपका प्लान है मेडिकल्स का, यदि आपने कुछ सोचा है कि इस किस तरह से हो जाएगा, बताया गया है तो इसी तरह से होगा और हम इस तरह से करा कर लौट आएंगे, तो वो आप लोगों को थोड़ा सा हो सकता है कि चेंज करना पड़े। यदि आप लोग जान जाएंगे तो मेंटली प्रिपेयर्ड रहेंगे और अपना प्लान जो है सो उसी के अकॉर्डिंगली आप तय कर पाएंगे। तो और एक चीज़ और बतला दे रहे हैं, इस प्रोसेस बतलाएं इसके पहले एक छोटी सी बात कि मेडिकल में फ़ी को लेकर बहुत सारे कमेंट्स आए थे और फ़ोन पर भी चाहे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि क्या मेडिकल की फ़ी भी लगेगी, तो उसमें क्लियर नहीं था। लेकिन हमने कहा था कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल है तो एज सच हो सकता है कुछ लगे ना वहाँ पर, लेकिन यदि लगता है तो नॉमिनल ही होगा। तो जो इन्फॉर्मेशन है, एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन और सही भी है, जिन लोगों ने पे किया उनकी बात हम बतला रहे हैं कि थोड़ा बहुत फ़ी स्कूल में लग रहा है और वो फिक्स नहीं है, वेरी कर रहा है। हमें हमने जो अब तक सुना है उसमें मिनिमम थ्री हंड्रेड के आसपास सुना है कि किसी कैंडिडेट को लगा, और जो मैक्सिमम हमने सुना है वो नाइन हंड्रेड, नौ सौ रुपये के आसपास किसी बच्चे को फ़ी का मेडिकल जो टेस्ट हुए उनका फ़ी देना पड़ा वहाँ पर। और ये इस जो भी पैसे आपसे लिए जाएंगे वो उसकी रसीद आपको मिलेगी। एक चीज़ और बतला दे रहे हैं कि हमने सबों से ये नहीं सुना है कि फ़ी लगी ही लगी है, किसी से इस टर्म में बातचीत नहीं हुई कुछ पेरेंट्स से, तो ये नहीं कह सकते हैं कि सबको लग ही जाएगा, लेकिन यदि लगेगा तो यही एक नॉमिनल फ़ी है। अभी तक हमने थ्री हंड्रेड से लेकर नाइन हंड्रेड के बीच में सुना है। तो इसके लिए भी आप मेंटली प्रिपेयर्ड रहेंगे कि थोड़ा बहुत पैसा वहाँ पर मेडिकल टेस्ट में आपको देना पड़ सकता है। जो भी पैसे आप देंगे उसकी रसीद आपको मिल जाएगी, रसीद सब लोगों को मिल रही है। अब आते हैं कि मेडिकल में आखिर प्रोसेस हो क्या रहा है। तो यदि न्यू sainik School की बात करें तो एक जगह जो हुआ वो हम बतला दे रहे हैं, अब स्कूल का नाम तो नहीं लेंगे, लेकिन एक न्यू sainik School है, वहाँ पर पेरेंट्स पहुँचे, जो उनको हॉस्पिटल बतलाया गया था कि इस हॉस्पिटल में पहुँचना है आपको मेडिकल के लिए, तो वहाँ पर हॉस्पिटल की तरफ से बतलाया गया कि ऐसी तो कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं है उनके पास कि किसका मेडिकल होना है नहीं होना है, सो हम कहाँ भेज दें आपको, किस डॉक्टर के पास भेज दें। तो पेरेंट्स का फ़ोन आया हमारे पास कि सर ऐसे ऐसे है, यहाँ तो किसी को कुछ पता ही नहीं कि क्या होने वाला है। तो हमने उनको कहा कि स्कूल बगल में ही है आपका, और सब जगह वो नए हो या पुराने sainik School हो, sainik School के नियर वेसिनिटी में ही कहीं हॉस्पिटल को अलॉट किया गया है कि इसी में आपका मेडिकल होगा। तो हमने उनको कहा कि आप स्कूल बगल में ही आप वहाँ पर चले जाएँ, जैसी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिलती है वैसा आप काम करेंगे। मीनवाइल जो कुछ भी एक दो sainik School का नंबर हमारे पास था, हमने उनको कॉल किया, कॉल रिसीव नहीं हुआ, तो हमने उनको व्हाट्सअप मैसेज ड्रॉप किया, तो उनका रिप्लाई रात में आया, थोड़ा बहुत लेट आया, हो सकता है मैसेज लेट से पढ़ा हो उन्होंने, रिप्लाई लेट से आया कि कल से हमारे रिप्रेजेंटेटिव वहाँ रहेंगे। और हमने मैसेज किया भी था उनको कि गार्जियन वहाँ पहुँच रहे हैं, उनको कुछ पता ही नहीं है, सो यदि आपने टाइम दिया है तो एटलीस्ट एक रिप्रेजेंटेटिव तो आप डाल दीजिए वहाँ पर कि जो कैंडिडेट वहाँ पहुँचे, जो पेरेंट्स पहुँचे, उनको कम से कम मदद करने के लिए या प्रोसेस बतलाने के लिए कोई हो वहाँ पर। पुराने sainik School में ऐसा हो रहा है, लेकिन नए वाले में ऐसा नहीं था। तो ये दिक्कत नए वाले sainik School में आ रही है। वहाँ से एक और बात बतलाई गई कि जो भी इस हॉस्पिटल अलॉट किया गया है कि यहाँ पर आके आपको मेडिकल करवाना है या मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेना है, न्यू sainik School में उतना लंबा चौड़ा मेडिकल का प्रोसेस नहीं है, एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनवाना होता है। तो न्यू sainik School की तरफ से ये भी बात मुझे बतलाई गई कि ज़रूरी नहीं है कि हमने जो हॉस्पिटल कहा है आप उसी में आकर यह सर्टिफिकेट बनवाएं, आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ भी जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, जैसे सदर हॉस्पिटल होता है या इस तरह से जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, वहाँ भी किसी जो डॉक्टर बैठते हैं वहाँ पर रजिस्टर्ड गवर्नमेंट डॉक्टर ही होंगे, जो फिजिशियन होंगे उनसे भी आप मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा कर यहाँ ला सकते हैं, हम उसको भी एक्सेप्ट कर लेंगे। यदि उसमें कुछ गलती नज़र आती है या कुछ कमी नज़र आती है तब आपको हम अपने हॉस्पिटल में भेज सकते हैं, नहीं तो आप अपने यहाँ से भी बनवा कर ला रहे हैं, न्यू sainik School की बात बोल रहे हैं, तो वहाँ पर वो एक्सेप्ट कर ले रहे हैं। ये एक दो स्कूल का कहना था, सब जगह ऐसा ही होगा इसकी बात हम नहीं कर सकते हैं। तो उसमें हमारा एक सजेशन होगा कि जिनको भी एडमिशन न्यू sainik School में लेना है वो लोग उस हॉस्पिटल में जाने के चले जाए तो वहाँ बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप लोग जहाँ रह रहे हैं वहाँ से ही एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनवा लें किसी रजिस्टर्ड गवर्नमेंट डॉक्टर से, और वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल के ही डॉक्टर होने चाहिए, और उसको लेकर अपने sainik School में जाएँ। यदि वहाँ एक्सेप्ट हो जाता है तो सो गुड सो नाइस, नहीं तो उन्होंने जो हॉस्पिटल दिया है वहाँ जाकर आप अपना मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। तो ये बात हो गई न्यू sainik School की। अब आते हैं पुराने sainik School में। पुराने sainik School में अभी तक दो तरह का प्रोसेस हमको सुनने को मिल चुका है। पहले में क्या है ये हम आपको बतला रहे हैं, उड़ीसा में भुवनेश्वर में जो है उसकी बात बतला रहे हैं। वहाँ पर क्या हुआ कि वहाँ पर पेरेंट्स पहुँचे नहीं थे, वहाँ पर उन्होंने फ़ोन से बात की थी, उनको कहा गया क्या कि नहीं, पहले आपको हॉस्पिटल नहीं पहुँचना है, पहले आपको स्कूल पहुँचना है, और यहाँ से आपको हम जो भी मेरा प्रोसेस है उस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद यहाँ से आपको हम कहेंगे कि अब आप मेडिकल हॉस्पिटल में जाकर अपना मेडिकल कराइए। कहने का मतलब कि हो सकता है कि पहले वो डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर लें, उसके बाद वो मेडिकल के लिए भेजें। एक प्रोसेस वहाँ पर बतलाया गया। दूसरे जगह, अब दूसरी जगह क्या हुआ, अब जो दूसरा हम इंस्टेंस आपको दे रहे हैं वो यूपी के sainik School का है। किस sainik School का है ये हम नहीं बतलाएंगे, लेकिन यूपी के sainik School का है। वहाँ पर क्या है कि जब गार्जियन पहुँचा वहाँ पर मेडिकल के लिए तो ठीक है, आपका मेडिकल का डेट कल है, आपका मेडिकल हो जाएगा, लेकिन आप जो ये सोच कर आए हैं कि मेडिकल हो जाएगा उसके बाद हम स्कूल में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेंगे, फीस सबमिट कर देंगे और एडमिशन भी ले लेंगे, तो वो इस बार नहीं होने वाला है।
उनका क्या कहना है कि आप मेडिकल कराएं और वापस चले जाएं, हम आपको बाद में इन्फॉर्म करेंगे कि आपका मेडिकल का क्या रिपोर्ट आया है, और यदि रिपोर्ट ओके रहता है तो आपको फिर आना पड़ेगा, आकर मेडिकल डॉक्यूमेंट, ये मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट जो है उसको लेना पड़ेगा और उसके आधार पर, या मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट हमारे पास रहेगी, हम ले लेंगे हॉस्पिटल से, लेकिन आपको फिर से दोबारा स्कूल आना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराना पड़ेगा और सब कुछ होके रहा तो फीस सबमिट करके आप एडमिशन ले सकते हैं। और ये जो सारा काम होगा ये होगा चार अप्रैल के पहले ही। कहने का मतलब यदि किसी का मेडिकल छब्बीस को होने वाला है या पच्चीस को होने वाला है तो वो लोग पच्चीस को मेडिकल कराकर वापस चले जाएं और चार अप्रैल के पहले ही फिर उनको दोबारा आना पड़ेगा और फिर जो बचा हुआ प्रोसेस है वो करना पड़ेगा। अब आप सोचिए कि जिस पेरेंट्स से मेरी बातचीत हुई है वो हज़ार बारह सौ किलोमीटर से दूर से पहुंचा यूपी, वो अदर स्टेट कैटेगरी में उनका सिलेक्शन हुआ, वो हज़ार बारह सौ किलोमीटर दूर से आए, ये प्लान बनाकर कि यहाँ मेडिकल कराएंगे, फिर स्कूल में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, फिर फीस जमा करेंगे, यदि सब कुछ ठीक रहा तो एडमिशन हो जाएगा। अब चार तारीख की डेट उनको तो सब लोग को सब कोई को पता है कि चार तारीख तक एडमिशन का लास्ट डेट है, तो चार ही तारीख को तो नहीं बुलाएंगे, एक दो दिन पहले बुलाएंगे या चार पाँच दिन पहले बुलाएंगे। तो कहने का मतलब कि एक हफ्ते या दस दिन के अंदर में ही हज़ार बारह सौ किलोमीटर का सफ़र चार बार करना पड़ेगा। दो बार मेडिकल के लिए आए और गए, और फिर यदि मेडिकल फिट हुआ तो एडमिशन के लिए आए और गए। चलिए, जो मेडिकली अनफिट हो जाएंगे उनके लिए थोड़ी सी रिलैक्सेशन की बात है कि दोबारा नहीं आना पड़ेगा, लेकिन कितने बच्चे मेडिकली अनफिट होंगे ही, मैक्सिमम को तो आना ही पड़ेगा। तो ये थोड़ी सी परेशानी जो है सो पेरेंट्स को बढ़ने वाली है। ये ठीक बात है, ये हम sainik school सोसाइटी को भी और sainik school को भी आ, बोलेंगे। मेरी आवाज़ काफ़ी छोटी है, पहुँचेगी नहीं उन तक, लेकिन फिर भी मेरा रिक्वेस्ट है और पेरेंट्स को भी हम बोलना चाहते हैं कि ये परेशान करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि बच्चे वहाँ पहुँच रहे हैं मेडिकल्स के लिए और उनके पास डॉक्यूमेंट्स है, आपने जैसा कहा है, तो फर्दर आप अगले दिन बुलाकर उनका डॉक्यूमेंट्स चेक कीजिए, एडमिशन लीजिए, उनका बार बार परेशान करने की क्या ज़रूरत है उनको। आखिर ठीक बात है कि पेरेंट्स खुश हैं, एडमिशन हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है, वो खुशी खुशी इस परेशानी को झेल लेंगे, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि उनको परेशान किया ही जाए। अब कितने को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, कितने को कितनी दिक्कत हो जाएगी। हर एक लोग तो कैपेबल है नहीं कि प्लेन से टिकट कराएं और पहुंच जाएं, और कैपेबल हैं ही तो इसका मतलब थोड़ी है कि हम पैसा फेंक दें। बहुत सारे पेरेंट्स हो सकता है कैपेबल होंगे कि कुछ और मीडियम से भी पहुँच जाएंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इस तरह से कुछ ऐसा प्रोसेस किया जाए कि पेरेंट्स को परेशानी हो इसके लिए। खैर जो भी है, अब इससे इनकार तो नहीं किया जा सकता है, लेकिन ये दोनों प्रोसेस है, आप लोग इसके लिए थोड़ा तैयार रहें। हो सकता है कि पहले आपको स्कूल बुलाया जाए, वहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए, फिर आपको मेडिकल के लिए कराया जाए, या फिर ये भी हो सकता है कि आपका पहले मेडिकल हो जाए, आपको वापस भेज दिया जाए बिना किसी मेडिकल रिपोर्ट के कि आपका मेडिकल में क्या हुआ, और आपको फिर बाद में बतलाया जाए कि आपके मेडिकल का रिपोर्ट ये आया है, आप आकर आप मेडिकली फिट हैं तो आप फिर दोबारा जल्दी से चार अप्रैल के वेल बिफोर पहले आकर आप एडमिशन ले लीजिए। तो ये थोड़ी सी परेशानी हो सकती है आप लोगों को, लेकिन आप लोग इसके लिए तैयार हो जाएं। हमारे बताने का मतलब सिर्फ इतना ही था ताकि एकाएक से आपको न लगे कि आए तो थे एडमिशन लेने के लिए, सब कुछ कराने के लिए, और पता चल रहा है कि सिर्फ मेडिकल ही करा कर लौट रहे हैं। तो ये जो भी प्रोसेस अभी चल रहा है उसके बारे में हमने आपको इन्फॉर्मेशन दी ताकि इसी के अकॉर्डिंग आप अपना प्लान जो है सो रेडी कर सकें। इसके अलावा यदि कोई भी और इन्फॉर्मेशन होगी तो उसको भी लेकर जल्दी ही हम आप लोगों के सामने आएंगे।